Hello friends, welcome to my channel the Shivani's kitchen one. तो आज मैंने बनाई है बहुत ही सुपर फास्ट और टेस्टी गाजर मटर की सब्ज़ी की रेसिपी। जैसी ही ठंड आती है तो सबसे पहली बात तो गाजर मिलने लगते हैं और ये सब्ज़ी मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट सब्ज़ी है, इसको मैं बहुत बनाती हूँ ठंड में। I know आप लोग भी यही सोच रहे हो कि गाजर मटर की सब्ज़ी किसकी फेवरेट होती है यार, पर नहीं, अगर आप एक बार ये सब्ज़ी बना लोगे ना, मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ आपकी भी ये सब्ज़ी फेवरेट बन जाएगी। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं हमारी रेसिपी को। सबसे पहले मैंने चढ़ाई गैस पे कढ़ाई, उस पर डाला मैंने दो बड़े चम्मच तेल। तेल जैसे गर्म हो जाए उसमें डाला मैंने एक छोटा चम्मच सरसों। सरसों जैसे चटक जाएगा उसके अंदर फिर मैंने डाला आधा छोटा चम्मच जीरा। दोनों चीज़ों को अच्छे से चटका लेंगे। देन मैंने उसके बाद उसमें ऐड करा दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिनको मैंने रफली चॉप कर लिया था। अब प्याज को आपको तब तक पका लेना है जब तक कि वो ट्रांसलूसेंट ना हो जाए। गोल्डन ब्राउन नहीं करना है हमें इस रेसिपी में प्याज को। अब प्याज को आपको ऐसे ही कंटिन्यूसली चला चला के ट्रांसलूसेंट कर लेना है, इससे आपके बाइसेप्स और ट्राइसेप्स का भी वर्कआउट हो जाएगा, वो भी बिना जिम जाए। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो मैंने इसमें ऐड करा है वो है दो चुटकी हींग, क्योंकि खाने में दो चुटकी हींग की कीमत तुम क्या जानो रमेश बाबू। हींग को कर लेंगे फिर अच्छे से मिक्स और वेट करते रहेंगे कि कब हमारे प्याज ट्रांसलूसेंट होंगे। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो मैंने इसमें ऐड करा था वो था जिंजर गार्लिक का पेस्ट। तो उसको बनाने के लिए मैंने लिया था चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा, और उसी के साथ मैंने इसमें ऐड करा था दो हरी मिर्च, जिसको मैंने ऐसी रफली चॉप कर लिया था। इन तीनों चीज़ों को ऐड करने के बाद हम इस मिक्सचर को एक मिनट के लिए सौटे कर लेंगे ताकि जो कच्चे जिंजर और गार्लिक का टेस्ट है वो आपकी सब्जी में ना आए। जितनी देर में हमारा जिंजर गार्लिक का पेस्ट पक रहा है उतनी देर में तो यार आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ही सकते हो, तो जाओ ना फिर करो। अब नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड करा आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लिया। अब नेक्स्ट मैंने इसमें ऐड करा दो मीडियम साइज़ के रफली चॉप्ड आलू, क्योंकि आलू जब तक किसी सब्जी में अपनी नाक ना घुसाए तब तक वो सब्जी परफेक्ट नहीं बन सकती है। अगर आप भी मेरे इस फैक्ट से एग्री करते हो तो कमेंट में ज़रूर बताना। यार आप लोग कमेंट नहीं करते उससे मेरे को मोटिवेशन नहीं मिलता है, तो यार कमेंट करा करो कि आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लगती है, और साथ साथ ये भी सजेस्ट कर दिया करो कि नेक्स्ट मुझे किस चीज़ की रेसिपी बनानी चाहिए। आलू सॉटे होने के बाद मैंने इसके अंदर ऐड करा है दो मीडियम साइज़ के रफली चॉप टमाटर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको इस सब्जी को कुक करने के लिए बिल्कुल भी ऊपर से पानी नहीं डालना है, क्योंकि टमाटर की वजह से ऑलरेडी सारी सब्जी जो है वो परफेक्टली कुक हो जाएगी। मुझे लाल मिर्च थोड़ी कम लग रही थी तो मैंने ऊपर से आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और ऐड कर ली है। आप अपने स्पाइस लेवल के हिसाब से देख लेना कि आप कितना स्पाइसी खा सकते हो। अब इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक और उसको भी कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अब आपको सभी चीज़ों को ऐसे ही बीच बीच में रुक रुक के सौटे करना है जब तक कि जो आलू है वो फिफ्टी परसेंट ना कुक हो जाए। जैसे ही आलू फिफ्टी परसेंट कुक हो जाएंगे उसमें मैंने ऐड करा था वन फिफ्टी ग्राम से करीब फ्रेश मटर और सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो मसाले है वो हर एक सब्जी पे अच्छे से कोट हो जाए। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो मैंने इसमें ऐड करा था वो था एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर।
धनिया पाउडर को भी कर लेंगे अच्छे से मिक्स और उसके बाद हमें इस सब्ज़ी पर लिड रख के दो मिनट तक पका लेना है। सब्ज़ी को हमें तब तक पकाना है जब तक कि जो मटर है वो परफेक्टली सॉफ्ट ना हो जाए। यहाँ पर मैं एक और बात मेंशन करना चाहूँगी, जो पकने की स्पीड है सब्जियों की यार, वो आपके फ्लेम पे भी डिपेंड करता है, आपके बर्तन पे भी डिपेंड करता है। तो आप है ना इसे बीच बीच में से निकाल के चेक कर लेना कि वो आपकी सब्ज़ी पक रही है नहीं पक रही है। अगर नहीं पक रही है तो उसको आप थोड़ी देर और ढक के पका लेना। मटर जैसी सॉफ्ट हो जाए, इसमें मैंने ऐड करा है एक छोटा चम्मच गरम मसाला और उसको भी मैंने अच्छे से सौटे कर लिया है। गरम मसाला ऐड करने के बाद हमें सब्ज़ी को फिर से दो मिनट के लिए ढक के पका लेना है। दो मिनट कंप्लीट हो चुके हैं तो अब हम बढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। सबसे पहले तो मैंने सब्जी को एक बार अच्छे से चला लिया है। उसके बाद मैंने इसमें ऐड करा कुछ फ्रेश धनिया के पत्ते। धनिया को अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको एक चीज़ का यहाँ पर ख़ास ध्यान देना है, आपको गाजर को तभी ऐड करना है जब आपके जो आलू है वो 60 टू 70 परसेंट कुक हो जाए, क्योंकि आलू जो होता है उसी को मेनली पकने में टाइम लगता है, गाजर तो थोड़ी जल्दी पक जाते हैं। तो आप एक प्लेट में साइड में निकाल के चेक कर लेना कि आलू पके हैं नहीं पके हैं सेवेंटी परसेंट तक। उसके बाद यहाँ पर मेरे आलू तो पक चुके थे तो मैंने इसके अंदर ऐड करा है गाजर। यहाँ जितनी भी सब्जियाँ मैंने यूज़ करी है उन सब का वेट होगा लगभग लगभग 150 ग्राम के करीब। तो अगर आप इससे कम या ज़्यादा ले रहे हो तो आप स्पाइसेस अपने अकॉर्डिंगली डाल लेना। गाजर ऐड करने के बाद हमें ढक्कन को कर देना है बंद और सब्ज़ी को हमें तब तक पकने देना है जब तक जो गाजर है वो पूरी तरह से सॉफ्ट ना हो जाए। बीच बीच में आप लिड ओपन क्लोज करके सब्ज़ी को चलाते रहना, उससे क्या होगा कि आपकी सब्ज़ी पहली बात तो जलेगी नहीं और सेकेंडली सब्ज़ी ज़्यादा ओवर कुक भी नहीं होगी। तो गाजर अभी यहाँ पर पके नहीं थे तो मैंने इनको दोबारा लिड रख के और थोड़ी देर के लिए पका लिया है। तो आप देख सकते हो कि मेरे गाजर परफेक्टली पक के रेडी हो चुके हैं। इस स्टेज पे मैंने इसमें ऐड करा है आधा छोटा चम्मच किचन किंग मसाला। और आप एक बात का ध्यान रखना कि जब आपकी सब्जियाँ सारी एकदम परफेक्टली कुक हो जाए उसी के बाद आपको किचन किंग मसाला को ऐड करना है, क्योंकि इस मसाले का फ्लेवर जो होता है वो एकदम डिफरेंट होता है और अगर आप इसे पहले ऐड कर दोगे तो उसका फ्लेवर उतना अच्छे से निखर के नहीं आएगा। किचन किंग मसाला ऐड करने के बाद आपको सब्जी को एक मिनट के लिए ढक के पका लेना है। और मुझे आप लोगों से एक और बात शेयर करनी थी कि मेरे चैनल में बहुत जल्दी ही कंप्लीट होने वाले हैं वन लाख व्यूज़। तो आप सभी को मैं दिल से थैंक यू बोलना चाहती हूँ इतने सपोर्ट के लिए और हमेशा ऐसी सपोर्ट करते रहना। लास्ट में मैंने गार्निश किया कुछ फ्रेश कोरिएंडर लीव्स से। और अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट में ज़रूर बताना। And thanks for watching.